आज की इस वीडियो में हम जिस चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं उसका टाइटल है the new school new beginning, यानी एक नया स्कूल और नई शुरुआत। ये कहानी एक टोटो चैन नाम की एक छोटी लड़की की है जो अपनी माँ के साथ एक नए स्कूल में एडमिशन के लिए जा रही है। इस पूरी कहानी में यही बताया गया है कि टोटो चैन ने अपना पहला दिन स्कूल में कैसे बिताया। तो चलिए अब इस कहानी को शुरू करते हैं। कहानी की स्टार्टिंग में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन भी दिया गया है, पहले इसको पढ़ लेते हैं। लिखा है टेटसुको कोरियानागी द्वारा लिखी ये famous book Totto chan the little girl and the window का एक छोटा सा अंश है। मतलब कि जो अब हम चैप्टर आगे पढ़ने जा रहे हैं ये एक पूरी कहानी का एक छोटा सा हिस्सा है। ये एक ऐसे विचित्र स्कूल के बारे में है जो लगभग किसी परी की कथा से निकला हुआ लगता है। ऐसा स्कूल वास्तव में दूसरे विश्व युद्ध युद्ध के दौरान जापान में मौजूद था। कहानी का यह अंश अद्भुत स्कूल में लेखक के पहले दिन की याद दिलाता है, यानी कि कैसे लेखक ने अपना पहला दिन इस विचित्र, इस अद्भुत स्कूल में बिताया, यही इस बारे में लिखा हुआ है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। लिखा है, जब उसने नया स्कूल का गेट देखा तो टोटो चैन रुक गई। मतलब टोटो चैन ने जब अपने नए स्कूल के गेट देखा तो उसे देखकर वह वहीं रुक गई। जिस स्कूल में वह पहले पढ़ने जाती थी उसके गेट पर कंक्रीट के सुंदर खंबे लगे थे जिन पर बड़े-बड़े अक्षरों में स्कूल का नाम लिखा हुआ था। लेकिन इस नए स्कूल का गेट केवल दो खंभों, छोटे खंभों का बना था जिन पर अभी भी टहनियां और पंक्तियां पत्तियां लगी हुई थी। टोटो चैन ने कहा, यह गेट बड़ा बढ़ रहा है, लगता है कि यह तब तक बढ़ता रहेगा जब तक कि यह टेलीफोन के खंभों जैसा ऊंचा ना हो जाए। दोनों गेट पोस्ट साफ-साफ पेड़ ही लग रहे थे जिनकी जड़ भी लगी हुई थी। जब वह नज़दीक पहुंची तो उसे स्कूल का नाम पढ़ने के लिए अपना सिर एक तरफ झुकाना पड़ा क्योंकि तेज हवा के कारण स्कूल का साइन बोर्ड टेढ़ा हो गया था। टोटो चैन ने पढ़ा, तो मो ए गा कु ए एन। टोटो चैन माँ से पूछने ही वाली थी कि तोमोए का क्या मतलब है, तभी उसके उसे कुछ ऐसा ही दिखाई दिया जिसे देख उसे लगा कि वह सपना देख रही है। वह नीचे बैठ गई और झाड़ियों के बीच से बेहतर ढंग से देखने के लिए झांका और उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ जो उसने देखा। उसने अपनी माँ से कहा, माँ क्या वह सचमुच रेलगाड़ी है वह स्कूल के मैदान में? अब देखिए यहाँ पर स्कूल के मैदान में उसे एक ट्रेन दिखाई दी, एक रेलगाड़ी दिखाई दी। स्कूल ने अपनी क्लासेस के लिए छह रेलगाड़ी, छह, मतलब छह डिब्बे, रेलगाड़ी के छह डिब्बों का इस्तेमाल किया था। टोटो चैन को यह कुछ ऐसा लगा जिसका आप सपना भी नहीं देख सकते। ट्रेन में एक स्कूल था।
सुबह की धूप में रेलगाड़ी की खिड़कियाँ चमक रही थी, लेकिन झाड़ियों के बीच से उन्हें निहारती गुलाबी गालों वाली एक छोटी लड़की की आँखें और भी ज़्यादा चमक रही थी। एक पल बाद टोटो चैन खुशी से चिल्लाई और ट्रेन से बनी उस स्कूल की ओर दौड़ने लगी। कंधे से ऊपर से माँ को पुकारते हुए बोलती जा रही थी, चलो जल्दी करो, इस खड़ी ट्रेन में चढ़ो। चौंक कर माँ उसके पीछे दौड़ने लगी। माँ अपनी बेटी को देखकर चौंक गई और चौंक कर अपने बेटी का पीछे करने लगी। माँ कभी फुट बास्केटबॉल टीम में रह चुकी थी, मतलब एक बास्केटबॉल की अच्छी खिलाड़ी थी, इसलिए वह टोटो चैन से तेज थी। और जैसे ही टोटो चैन दरवाजे के पास पहुँची, उसकी माँ ने उसकी ड्रेस पकड़ ली और कहा, तुम अभी अंदर नहीं जा सकती। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो रेलगाड़ी थी उसी में क्लासेस थी, ठीक है। तो रेलगाड़ी का, रेलगाड़ी में ही क्लासेस हैं और तुम्हें अभी तक यहाँ स्वीकार नहीं किया गया है, मतलब तुम्हें अभी तक एडमिशन नहीं मिला है। अगर तुम सच में इस ट्रेन में चढ़ना चाहते हो तो तुम्हें पहले हेड मास्टर के साथ अच्छे से और विनम्र स्वभाव में बात करनी होगी, उनसे मिलना होगा। हम अब उनसे मिलने जा रहे हैं और अगर सब ठीक रहा तो तुम इस स्कूल में जा सकोगी, क्या तुम समझी? टोटो चैन ट्रेन पर तुरंत न चढ़ पाने के कारण बहुत निराश थी, लेकिन उसने फैसला लिया कि उसे माँ के कहे अनुसार ही काम करना चाहिए। टोटो चैन ने कहा, ठीक है, और मुझे यह स्कूल बहुत ही पसंद आया। माँ को लगा कि उसे बता, बता दे कि बात यह नहीं है कि उसे स्कूल पसंद आया या नहीं, बल्कि यह है कि हेडमास्टर टोटो चैन को पसंद करेंगे या नहीं। लेकिन उसने टोटो चैन की ड्रेस छोड़ दी और उसका हाथ थाम लिया। हेडमास्टर के ऑफिस की ओर चल पड़ी। सभी रेलगाड़ी शांत थी क्योंकि दिन की पहली क्लासेस शुरू हो चुकी थी। दीवार की बजाय कम से कम विशाल स्कूल का ये मैदान पेड़ों से घिरा हुआ था। वहाँ लाल और पीले फूल भी भरे हुए थे, फूल खिल रहे थे। हेडमास्टर का ऑफिस एक रेलगाड़ी के डिब्बे में नहीं था, बल्कि गेट के सामने की तरफ एक मंजिल की इमारत में दाईं तरफ था, जो लगभग सात पत्थरों की सीढ़ी के ऊपर था। मतलब सात पत्थरों की सीढ़ी चढ़कर उस ऑफिस में जाना था। टोटो चैन ने माँ का हाथ छोड़ दिया और तेजी से सीढ़ी की ओर चढ़ने लगी। फिर अचानक घूम गई, जिससे माँ लगभग उससे टकरा गई। माँ ने पूछा, क्या बात है? माँ को डर था कहीं टोटो चैन ने स्कूल के बारे में अपना विचार न बदल दिया हो। सीढ़ी पर खड़ी टोटो चैन ने माँ से गंभीरता से कहा, जिस आदमी से हम मिलने जा रहे हैं वह हेड वह स्टेशन मास्टर होना चाहिए, है ना? माँ ने धैर्य रखते हुए, धैर्य के साथ मजाक करने सॉरी माँ माँ में धैर्य के साथ मजाक करने की भी खूब आदत थी। उसने अपना पहला उसने अपना चेहरा टोटो चैन के पास किया और फुसफुसाते हुए पूछा, ए, और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि जो अंदर होंगे वो स्टेशन मास्टर होने चाहिए? टोटो चैन ने फुसफुसाते हुए कहा, तुमने ही कहा है कि वह हेडमास्टर है, लेकिन अगर वह इन ट्रेन इन सभी ट्रेनों के मालिक है तो वे स्टेशन मास्टर ही होंगे। माँ को यह स्वीकार करना पड़ा कि स्कूल के लिए पुरानी रेलगाड़ी का इस्तेमाल करना अजीब बात है, लेकिन समझाने का समय नहीं था। उसने बस इतना कहा, माँ ने बस इतना कहा, तुम खुद उनसे क्यों नहीं पूछ लेती? और वैसे डैडी के बारे में तुम क्या कहना चाहोगी? तुम्हारे डैडी वायलिन बजाते हैं और उनके पास और कई वायलिन के मालिक हैं, उनके पास कई वायलिन भी है, लेकिन इससे हमारा घर वायलिन की दुकान तो नहीं बन जाता है ना? टोटो चैन ने अपनी माँ का हाथ पकड़ते हुए सहमति जताई और कहा, नहीं, ऐसा नहीं है। जब माँ और टोटो चैन अंदर गई तो ऑफिस में बैठा आदमी अपनी कुर्सी से उठ खड़ा हुआ। उसके सिर पर बाल पतले थे और कुछ दांत गायब थे, लेकिन उसका चेहरा स्वस्थ लग रहा था। हालांकि वह बहुत ही लंबा नहीं था, लेकिन उसके कंधे और बाजू मजबूत थे और वह एक बहुत ही घिसा पिटा काला सूट पहने हुए खड़ा था। टोटो चैन ने जल्दी से झुककर उनसे पूछा, क्या आप स्कूल मास्टर हैं या हेडमास्टर? माँ शर्मिंदा हुई, लेकिन इससे पहले कि वह कुछ समझा पाती, उन्होंने यानी हेडमास्टर ने हंसते हुए जवाब दिया, मैं स्कूल का हेडमास्टर हूँ। टोटो चैन बहुत खुश हुई। ओह, मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैं आपसे एक एहसान मांगना चाहती हूँ। मैं आपके स्कूल में आना चाहती हूँ। हेडमास्टर ने उसे कुर्सी दी और माँ की ओर मुड़े और माँ से की ओर मुड़ते हुए कहा, अब तुम घर जा सकती हो, मैं टोटो चैन से कुछ बातें करना चाहता हूँ। टोटो चैन एक पल के लिए बेचैन हुई, लेकिन फिर भी उसे लगा कि इस आदमी के साथ वे ठीक से बात कर पाएगी। माँ ने भी साहस पूर्वक कहा, और ठीक है, तो मैं उसे तुम्हारे पास छोड़ देती हूँ। और बाहर जाते हुए माँ ने दरवाज़ा भी बंद कर दिया। हेडमास्टर ने कुर्सी खींची खींचकर टोटो चैन के सामने रख दी। जब वे दोनों पास पास बैठे बैठ गए तो हेडमास्टर ने कहा, तो अब मुझे अपने बारे में सब कुछ बताओ, जो कुछ भी तुम कहना चाहती हो मुझे बताओ। टोटो चैन ने कहा, कुछ भी, मैं जो मैं चाहती हूँ। टोटो चैन को उम्मीद थी कि वह ऐसा सवाल पूछेंगे जिसका जवाब उसे देना होगा। जब उसने जब हेडमास्टर ने कहा कि वह जो चाहे उसके बारे में बता सकती है, तो वह इतनी खुश हो गई कि उसने तुरंत बात करना शुरू कर दिया।
यह सब थोड़ा बहुत उलझा हुआ था, लेकिन उसने अपनी पूरी हिम्मत से बात की। उसने हेडमास्टर को बताया कि जिस ट्रेन से वे आए थे उसकी जो स्पीड थी वो कितनी कम थी, मतलब कैसी थी स्पीड, कैसी थी, कैसे उसने टिकट कलेक्टर से पूछा था, लेकिन इस उसने उसे अपना टिकट रखने की अनुमति नहीं दी। दूसरे स्कूल में उसकी क्लास की जो टीचर है वो कितनी सुंदर थी। निगल के घोंसले के बारे में, उनके भूरे कुत्ते के बारे में, रोकी जो हर जगह हर तरह की चालें कर सकता है, कैसे वह किंडरगार्टन में अपने मुंह के अंदर कैंची चलाया करता था, वो सॉरी कैसे वह अपने किंडरगार्टन में अपनी कैंची चलाया करती थी मुंह के अंदर। और टीचर ने उसे कैसे समझाया था कि ऐसा करना गलत है, उससे उसकी जीभ भी कट सक कट सकती है, लेकिन उसने फिर भी ऐसा किया। कैसे वह हमेशा अपनी नाक साफ रखती है, क्योंकि अगर नाक बहती है तो माँ उसकी उसे डांटती है। पिताजी कितने अच्छे तैराक हैं और कैसे वे गोता भी लगाते हैं, कैसे वो स्विम करते हैं अच्छे से। वह लगातार बोलती रही। हेडमास्टर हंसते सिर हिलाते और कहती, और फिर और फिर आगे। और टोटो चैन इतनी खुश थी कि वह लगातार बोलती रही, लेकिन आखिरकार उसके पास कहने के लिए कुछ नहीं बचा। वह अपना मुंह बंद करके बैठ बैठी रही, कुछ सोचने की कोशिश कर रही थी। हेडमास्टर ने फिर पूछा उससे, क्या तुम्हारे पास मुझे बताने के लिए और कुछ नहीं है? टोटो चैन ने सोचा, अभी रुकना बहुत बुरा होगा। यह एक शानदार मौका था। क्या और कुछ नहीं है जिसके बारे में मैं बात कर सकती हूँ? उसने सोचा, अपने दिमाग पर जोर दे दिया देते हुए फिर से उसने उसके दिमाग में एक और विचार आया। वह उसे उस दिन पहनी गई ड्रेस के बारे में बता सकती है। उसकी ज़्यादातर पोशाक माँ ने बनाई थी, लेकिन यह दुकान से आई थी। जब वह शाम को घर लौटती थी तो हमेशा उसके कपड़े फटे होते थे। कुछ फटे कपड़े जो बहुत ज़्यादा फटे हुए थे। माँ को कभी नहीं पता चलता था कि वे उसके कपड़े ऐसे फट कैसे जाते हैं। यहाँ तक कि उसकी सफ़ेद सूती पैंट भी कभी कभी फट जाती थी। उसने हेडमास्टर को बताया कि जब वह दूसरों के बगीचों में बाड़ के नीचे से, बाड़ यानी जो घेरा बनाया होता है उसके नीचे से रेंग कर जाती है या फिर खाली पड़े मैदान में कट का कटीले तारों के नीचे छिप जाती है या निकलती है तो उसके कपड़े वहीं पर फट जाते हैं। इसलिए उसने बताया कि आज सुबह जब वह यहाँ आने के लिए कपड़े पहन रही थी तो माँ द्वारा बनाए गए सभी कपड़े फटे हुए थे, इसलिए उसे माँ द्वारा खरीदे गए नए कपड़े पहनने पड़े। इस पर छोटे गहरे लाल और भूरे चेक थे और यह जर्सी से बना था। मतलब यहाँ पे टैटो टैटो चैन कपड़े के बारे में बता रही है जो उसने पहने हुए हैं। यह कि इस पर छोटे गहरे लाल और भूरे चेक थे और यह जर्सी से बना था। यह बुरा नहीं था, लेकिन माँ को लगता है था कि कॉलर पर कढ़ाई की गई होगी, लाल फूल खराब लगते हैं। माँ को कॉलर पसंद नहीं था। टोटो चैन ने हेडमास्टर को दिखाते हुए ये सारी बातें बताई।
इसके बाद वह चाहते, इसके बाद वह चाहे कितने भी कोशिश कर ले, कुछ और कहने के बारे में सोच नहीं पाई। मतलब इसके बाद जो टोटो चैन है वो और कुछ नहीं सोच पा रही थी। इससे वह काफ़ी दुखी हो गई, लेकिन तभी हेडमास्टर उठे, अपना बड़ा गर्म हाथ उसके सिर पर रखा और कहा, अच्छा अब तुम स्कूल में एक स्टूडेंट के रूप में आ सकती हो। ये हेडमास्टर के शब्द थे और उस पल टोटो चैन को लगा कि वह अपने जीवन में पहली बार किसी ऐसे व्यक्ति से मिली है जिसे वह वास्तव में पसंद करती है। आप देखिए कि तब तक इतने लंबे समय से किसी ने भी उसकी बात नहीं सुनी थी और उसे पूरे समय हेडमास्टर ने एक बार भी जमाई नहीं लगी, जमाई नहीं ली। मतलब कि हेडमास्टर को टोटो चैन की एक भी बात बोरिंग नहीं लगी, इसलिए उन्होंने कहीं उसमें उबाऊ मतलब कि जो जमाई है वो नहीं ली, बल्कि वह उसकी बातों में इतनी दिलचस्पी ले रहे थे कि जितनी बात उसकी दिलचस्पी मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे थे हेडमास्टर। टोटो चैन ने अभी समय देखना नहीं सीखा था, लेकिन उसे यह काफ़ी लंबा समय लग रहा था। अगर वह समय देख सकती तो वह हैरान हो जाती, अगर उसे समय देखना आता तो वह हैरान हो जाती और हेडमास्टर की ओर भी और अधिक आभारी होती और ज़्यादा खुश होती हेडमास्टर से। क्योंकि देखिए, जब माँ और टोटो चैन सुबह आठ बजे स्कूल पहुँची थी, पहुँचे थे और जब उसने बात ख़त्म की तो हेडमास्टर ने उसे बताया कि वह स्कूल की स्टूडेंट बन चुकी है। तो उन्होंने अपनी जेब से घड़ी निकाली और कहा, आह, लंच का समय हो गया। तो यहाँ से हमें पता चलता है कि सुबह जब टोटो चैन आई तो आठ बजे हुए थे और जब हेडमास्टर से उनकी बात ख़त्म हुई तो लंच हो गया था। ठीक है, तो लंच हो गया। तो यहाँ पर हमें पता चला कि टोटल जो इन्होंने समय बिताया बातचीत में वो चार घंटे का समय था। तो हेडमास्टर ने चार घंटे तक टोटो चैन की बात सुनी थी। तो हमारे ये चैप्टर आज यहीं पर ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्वेश्चन आंसर आपको जल्द ही इस चैनल पर मिल जाएंगे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिलेगा।